आटा 22 रुपे लीटर आज 40 रुपे लीटर रैली की इसमें पुर्व अध्यक्ष राहुल गांधी बोल रहे थे मोदी सरकार पे बरस रहे थे और गिना रहे थे मंगाई कि 2014 में पेट्रोल का प्राइस क्या था LPG का प्राइस क्या था और आटा का प्राइस क्या था बोलते बोलते आटे को वो लीटर में बता गए और हो गई उनसे बहुत बड़ी गलती जब तक सुधारते तब तक उस पास सेकेंड के क्लीप को कर दिया गया और वायरल हाला कि राहुल गांधी ने उस अपनी चूप को तुरंट समझ लिया था और उससे सुधार करके केजी म भी बोल दिया लेकिन जो ट्रोल कर रहे हैं उन्हें भला केजी से क्या ले ना देना था उन्हें तो मसाला मिल गया था सुनिए राहुल गांधी का वो पूरा भासड़ कि महंगाई कि मेरे पास आकरे हैं कि 2014 में एल पी जी का सिलिंडर 410 रुपे का था आज 1050 रुपे का है पेट्रोल 70 रुपे लिटर आज तक्रीबं 100 रुपे लिटर दीजल 55 रुपे लिटर आज 90 रुपे सर्सों का तेल 90 रुपे लीटर आज 200 रुपे लीटर दूद 32 रुपे लीटर आज 60 रुपे लीटर आटा 22 रुपे लीटर आज 40 रुपे लीटर केजी तो एक तरफ आपको बेरोजगारी से चोट लग रही है और दूसरी तरफ जबर्दस्ट जैसा कि आपने सुना वो बता रहे हैं कि 2014 में LPG गय सिलिंडर की कीमत 410 रुपे थी जो 2022 में 1050 रुपे हो गई पेट्रोल डिजल 2014 में 70 और 55 रुपे लिटर था जो 100 और 90 रुपे लिटर है दूद 35 रुपे था जो 60 रुपे लिटर हो गई इसी में कहते हैं कि आटा 2014 में 22 रुपे लिटर था जो आज 40 रुपे लिटर है आटे की रोटी खाने वाले को भी पता है कि आटा केजी में ही आता है लेकिन राजनितिग्यों को इससे मतलब नहीं होता उन्हों तो मसाला चाहिए 100 मसाला मिल गया था राउल गांदी ने उसे सुधारा भी लेकिन जो सुधार करके बोला उसको वाइरल नहीं किया गया राउल गांदी की कोई पहली बार जुबान नहीं फिसली है आपको याद है 2017 के गुजराच चुनाव प्रचार के दोरान एक रैली में दिये गए बयान को ले करके वो खुब चर्चे में रहे उनकी खुब मजे लिए गए उन्होंने तब कहा था तरफ आलू डालो गए तो दूसरी तरफ से सोना निकलेगा हाला कि उनका संदर्ब कुछ और था लेकिन बना दिया गया था कुछ और और 2018 के MP राजस्थान 36 के बिधान सभाच चुनाव में भी इसे खुब भुनाया गया था ये थी कि ये बात उन्होंने PM मोदी पर तंज के रूप में कही थी लेकिन उसे एडिट करके निकाल दिया गया था ठीक इसी तरीके से 2017 में की ही बात है वो तमिलाट गये थे वहाँ पे बहुत कम दाम में खाना उपलब्द कराने के लिए अम्मा कैंटीन सुरू हुई थी उसको वो इंद्रिया कैंटीन बोल गये थे जबकि इंद्रिया कैंटीन करनाटक में सुरू हुई थी इस्टीव जॉब्स को माइक्रोसॉफ्ट का बता दिया था जबकि इस्टीव जॉब्स माइक्रोसॉफ्ट में नहीं एपल के CEO थे संसद में बोलते हुए मनरेगा से महतमा गाधी को गयब कर दिया था और नरेगा बोल दिया था यानि कि महतमा गाधी को निकाल दिया था बाद में सुधारा लेकिन सुधार करके बोलने को कौन सुनता है बीजेपी को दरकार होती है कि राहुल पे बढ़त लेने के लिए कौन सी वो गलती करें और उसे तुरंत लपक लिया जाए इस मामले में भी वैसा ही हुआ जैसे ही आटा को उन्होंने लिटर में बोला वैसे ही बीजेपी ने लपक लिया आईटी सेल के प्रमुक अमित मालवी, संबित पात्रा, बीडी सर्मा, सजाद पुनावाला समय तमाम बड़े नेता ट्वीट और वीडियो ले करके सोसल मीडिया पे आ गए और उसे वैरल करने लगे और राहुल गांधी हाथ मलते रह गए मंगाई पे वार कर रहे थे हला बोल रहे थे और वैरल हो गया उनका लीटर में आटा अब कोई इनको क्या कहे कि ये राजनेती है और राजनेत किसी को नहीं छोड़ती जुबान से निकली हुई बात कभी वापस नहीं आती प्रायेन बेखबर देखते रहे इनकबर थेंक्यो